श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। हर हर महादेव। आज बहुत ही खास उपाय लेके आई हूँ। जैसे कि आपको पता ही कि कल 16 अगस्त है, अमावस्या का दिन और अधिक मास का ऐसा संजोग बहुत ही सालों के बाद बना है। और कल के दिन कोई भी आर्थिक परेशानियों का जो भी आप सामना उठा रहे हैं या आपके कोई भी काम ऐसा रुका हुआ है, आप छोटे-छोटे से ये खास उपाय कर देंगे तो ये बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट कामयाब होंगे और ऐसा उपाय करने से आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। चाहे आपकी धन लक्ष्मी का हो, चाहे आपके घर में वास्तु दोष है या आपका व्यवसाय नहीं चल रहा है, नौकरी नहीं है, इंटरव्यू में रह जा रहे हैं, या आपका कोई भी कार्य अटक गया, कर्जे में अगर पैसा जा रहा है, या आपका घर में धन लक्ष्मी का वास नहीं हो पा रहा है, या आपके घर में शादी रुकी है, कोई भी ऐसे कार्य जो कि आप संपूर्ण कर नहीं पा रहे हैं और जैसा आप चाहते हैं वैसा नहीं हो पा रहा है, तो कल के दिन इतना अच्छा संजोग बना है बहुत ही 19 सालों के बाद, और ये अब पता नहीं 3 सालों के बाद आएगा या आखिरी मौका है। जो भी है इन दिनों खास उपाय ऐसा करके अपने काम को बना सकते हैं और इस कार्य को करके तो अपने सारे काम बना सकते हैं। और आपको खास उपाय मैं बताऊंगी कि कनेर का फूल, कनेर का फूल कल के दिन शिवलिंग पर चढ़ा के छोटे-छोटे से ऐसे खास उपाय कर लें जिनसे कि आपकी ज़िंदगी और जीवन में बदलाव आ जाए और आपके घर में घर परिवार खुश रहे। तो आपने करना क्या है, कनेर का फूल कि इसी तरह मतलब काला धतूरा भी आता है और सफ़ेद कनेर का फूल जड़ को पीस कर तेल में मिलाकर पक्षाघात रोगियों, जैसे कोई बीमार बहुत ज़्यादा है, काला धतूरा और सफ़ेद कनेर का फूल मिलाकर आप उसका बिल्कुल पीस लें और रोगी को आप लगाने के लिए अगर जैसे कि दिक्कत है घुटने में सर दर्द या ऐसी कोई भी परेशानी है तो आप उसका लेपन लगा के सर दर्द और घुटने को ठीक कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा कोई रोगी है। सिर दर्द में कनेर का फूल और आंवला पीसकर ठंडे पानी में के साथ सिर पर लगाने से सर का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाता है। और अर्श इतना रोग कनेर की जो जड़ होती है, जड़ आप ले आएँ, लाके उसे रोगी के गले में भी छोटा सा पहना सकते हैं तावीज़ की तरह। अगर ऊपरी हवा बाधा है आपके शरीर पे तो वो चीज़ें भी ख़त्म हो जाएंगी। कल के अमावस्या वाले दिन आप ये उपाय ज़रूर करें। दूसरा उपाय, कहा जाता है कि कनेर का फूल हमेशा फूलों से भरा रहता है। जो फूल, जो पेड़ होता है उसमें इतने फूल खिलते हैं बहुत ज़्यादा, भरा रहता है। ऐसे ही अगर आप कनेर का फूल लाएं और ला के अपने आंगन में लगाएं तो उससे धन धान्य की कभी भी कमी नहीं होगी। पेड़ जितना मन को शांत करेगा उतने ही धन संपत्ति समृद्धि बनी रहती है घर में, क्योंकि उसमें जितने ही फूल खिलते हैं वैसे ही घर में माता लक्ष्मी खुश होती हैं। और आप फूल वो तोड़ के शिवलिंग पर भी चढ़ा सकते हैं। और कल के दिन कनेर के फूल का उपाय तो ज़रूर ही करना आप। ऐसा करने से आपके घर में खुशहाली बढ़ी रहेगी और नेगेटिव ऊर्जा भी जाएगी और साथ ही साथ मन भी शांत रहेगा और आपके घर में माता लक्ष्मी का अपार धन आना शुरू हो जाएगा। धन्य धान्य की कभी भी कमी नहीं हो पाएगी। तो ये उपाय ज़रूर करें कल अमावस्या वाले दिन। घर में कनेर का पौधा लगाने के साथ साथ शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को कनेर, सफ़ेद कनेर का फूल ज़रूर चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से आप जो भी आप करियर में, जो भी आपका करियर है या इंटरव्यू है या आप कोई परीक्षा देने जा रहे हैं उसमें रह जा रहे हैं या इंटरव्यू में रह जा रहे हैं या नौकरी में तरक्की नहीं हो पा रही है, कल सफ़ेद कनेर का फूल माता लक्ष्मी को चढ़ाने से कल के दिन बिल्कुल Business आपका अच्छा चलने लगेगा, आपकी तरक्की होने लगेगी नौकरी में और आपका इंटरव्यू भी क्लियर हो जाएगा और सरकारी नौकरी के लिए भी आपका जो इच्छा है वो भी पूर्ति होगी। कल ऐसा संजोग बना हुआ है अमावस्या वाले दिन। माता लक्ष्मी को कनेर का फूल अर्पित करके मन घर में धन्य और धान्य की कभी भी कमी नहीं हो पाएगी। इससे माता लक्ष्मी खुश होंगी और आपके घर में माता लक्ष्मी वास करना शुरू कर देंगी। और आपके घर में जो देवी देवता हैं जो रूठे हुए हैं, कल के दिन पितृ दोष भी होता है, आपने गंगा जल लेना है एक कटोरी में और पी आपने तुलसी में सात बारी करके आचमन कर देना है और अपने नाम और अपना गोत्र का गोत्र बोलकर पितृदोष जिस भी बच्चे के ऊपर लगा होगा या पितृदोष आपको तकलीफ देता है तो वो उन सब चीज़ों से आपको छुटकारा मिलेगा और आपके पितृ भी खुश होंगे और आपके देवी देवता भी खुश हो जाएंगे। इससे आपके घर में खुशहाली और धन्य धान्य बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ये उपाय ज़रूर करें अमावस्या वाले दिन। और चौथा उपाय आपको करना क्या है, देवी देवताओं को पसंद करने के लिए सफ़ेद कनेर का फूल चढ़ाएं और भोलेनाथ बाबा के ऊपर आपने पीले रंग का कनेर का फूल चढ़ाना है। फूल कनेर का चढ़ा के और अपनी सभी मनोकामनाएं कह सकते हैं भोले बाबा को और साथ ही साथ आपने मंत्र बोलना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। ये मंत्र करते हुए अपनी सारी समस्या भोलेनाथ बाबा को कह के कनेर का फूल चढ़ा दें। ऐसा चढ़ाने से आपके सारी समस्या, जो भी आपके कार्य अटके हुए हैं वो सारे कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। और आपका छठा उपाय, आपने कनेर के फूल का करना क्या है कि कल के दिन कनेर का फूल आपने जो वास्तु दोष है आपके घर में, आपका जो भी वास्तु दोष है, आप धन लक्ष्मी जहाँ रखते हैं, आपने वहाँ पर लाल रंग का कनेर का फूल आपने लेना है, या तो फिर आपको ऑरेंज कलर का कनेर का फूल मिलेगा, वो आपने एक लाल कपड़े में बांध के अपनी तिजोरी में रख देना है। पहले वो शिव भोलेनाथ बाबा के ऊपर चढ़ा दें और उसके बाद वहाँ से मंदिर से वो फूल ले आएँ, ला के उसको तिजोरी में रखें। ऐसा करने से आपकी धन लक्ष्मी बढ़ना शुरू कर देगी। कनेर का फूल वैसे तो बहुत ही ज़्यादा उसका जो फल होता है वो जहरीला होता है, लेकिन उसका जो फल होता है, फल के साथ में जो फूल होता है वो बहुत ही शुभदायक होता है और साथ ही साथ उससे माता लक्ष्मी भी खुश होती है और शिव भोलेनाथ बाबा पे भी वो चढ़ाया जाता है। इसके करने से सारी मनोकामनाएं, इच्छाएं हमारी पूरी होती हैं और हमारे घर में धन लक्ष्मी का वास बना रहता है। और अगर आप कनेर का फूल या पौधा आप लगाना चाहते हैं, पेड़ लगाना चाहते हैं, तो कौन सी दिशा और कौन सी जगह पर आपने लगाना है। तो घर में अगर कनेर का फूल आप पेड़ लगाना चाहते हैं तो पश्चिम दिशा की तरफ लगाएं, या तो फिर नेतृत्व कोण की तरफ आपने शुभ रहता है। और वास्तु दोष भी आपके घर का कनेर का फूल लगाने से ख़त्म होगा अगर आप पश्चिम दिशा की तरफ कनेर का पौधा लगाते हैं। तो मैंने आपको वो भी दिशा भी बताई और वास्तु दोष के लिए भी आपको मैंने बताया कि अगर आप घर में कनेर का पौधा या पेड़ लगाते हैं पश्चिम दिशा की तरफ तो घर का जो भी वास्तु दोष होगा वो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। कनेर का फूल आपने हफ्ते में तीन बार लगाना है, तीन दिन आप लगा सकते हैं। वो कौन-कौन से दिन होंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आपने किसी भी बुधवार के दिन लगाना है, शनिवार के दिन लगाना है या शुक्रवार के दिन लगाना है। ये तीन दिन होते हैं हफ्ते के जिस दिन आप कनेर का पेड़ घर में लगा सकते हैं। इससे शुक्रवार के दिन लगाने से माता लक्ष्मी भी खुश होती हैं और माता माँ लक्ष्मी का भी वास उस पर बना रहता है। और सफ़ेद कनेर का फूल लगाने से और बुधवार के दिन लगाने से आपका जो बृहस्पति है, जो कमज़ोर है आपकी कुंडली में, वो बृहस्पति भी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा और आपका ग्रह भी अमूल्य हो जाएगा और आपका अनुकूल आपको दिशा दिखाने लगेगा और आपके बृहस्पति से आपका बिजनेस व्यापार अच्छे से चलना शुरू हो जाएगा। तो आपको ये छोटे-छोटे से खास उपाय कैसे लगे कनेर के फूल और पौधे के या पेड़ के, तो इससे आप अपना वास्तु दोष भी दूर कर सकते हैं। धनलक्ष्मी का जो आपको दिक्कत कमी चल रही है वो भी चीज़ ठीक कर सकते हैं, माता लक्ष्मी का भी वास कर सकते हैं। और आपके जो इंटरव्यू और जो वो परीक्षा रह जाती है या आपका व्यवसाय व्यापार आपका बिजनेस जो भी आपकी दिक्कत चल रहा है, आर्थिक परेशानियों से गुजारा कर रहे हैं, वो सब चीज़ें आपकी ठीक होने लगेगी। और आपके लिए ये भी बताया कि रोग से मुक्ति कैसे पा सकते हैं। तो ये छोटे खास उपाय अपनाएं और अपनी ज़िंदगी जीवन में बदलाव लाएं।
और ये छोटे से खास उपाय अगर अच्छे लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही खास उपाय के साथ आती रहूँगी और आपको जानकारी देती रहूँगी। आगे फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए जय श्री शिवाय, नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय, जय जय माँ लक्ष्मी।